12 अगस्त, बड़ा शुक्रवार, तुलसी में बांधें ये एक चीज़, हो जाओगे करोड़पति। दोस्तों, तुलसी तो सब लगाते हैं, लेकिन इस बात को बहुत कम लोग जानते हैं, इसीलिए शुक्रवार के दिन तुलसी के नीचे बांधें ये एक चीज़, माँ तुलसी का मिलता है ढेर सारा आशीर्वाद, माँ लक्ष्मी होती है आकर्षित, घर में नहीं आते कष्ट। दोस्तों, तुलसी का पौधा अगर आपके घर में लगा है तो ये आपके परिवार के लिए बहुत ही लाभकारी है। तुलसी के पौधे में समस्त देवी देवताओं का निवास है, देवी लक्ष्मी जी का निवास माना जाता है और नियमित रूप से तुलसी के पौधे की अगर पूजा की जाए और एक लोटा जल दिया जाए तो लाभ अवश्य मिलता है। वेद पुराण में विस्तार पूर्वक बताया गया है। इसी के साथ क्या आप जानते हैं कि शुक्रवार को तुलसी के नीचे ये एक चीज बांधने पर माँ तुलसी का मिलता है आशीर्वाद, आपको वो सारी खुशी मिल जाती है जिसके आप हकदार हैं। लेकिन शुक्रवार को तुलसी के नीचे ये एक चीज़ बांधना भी है ज़रूरी। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले आपसे विनती है, कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि ऐसी आध्यात्मिक जानकारी आपको हमेशा प्राप्त होती रहे। और माता तुलसी के लिए एक लाइक तो बनता है। दोस्तों, हिंदू धर्म में तुलसी माता को देवी लक्ष्मी जी के समान ही पूजनीय माना जाता है। भगवान विष्णु जी की पत्नी बिंद्रा मानकर देव प्रबोधिनी एकादशी के दिन तुलसी और शालिग्राम का विवाह करवाने की भी हमारे यहाँ परंपरा है। शास्त्रों के अनुसार जिन घरों में तुलसी का पौधा हरा भरा रहता है, उस घर में सुख शांति और समृद्धि बनी रहती है। भगवान विष्णु जी की पूजा और प्रसाद में तुलसी का पत्ता होना सबसे ज़रूरी माना जाता है, क्योंकि इनके बिना पूजन अपूर्ण मानी जाती है। इन्हीं कारणों से सभी हिंदू परिवारों में शुक्रवार को तुलसी का पौधा जरूर लगाते हैं। और आपके घर में भी तुलसी है तो सुख शांति और समृद्धि के लिए तुलसी माँ को लाल चुनरी शुक्रवार को अवश्य चढ़ाएं। अक्सर लोग जाने अनजाने में कई गलतियां कर देते हैं। वो लोग तुलसी का पौधा तो लगाते हैं, लेकिन माता रानी को चुनरी नहीं ओढ़ाते, जिसके कारण उन्हें फलों की प्राप्ति नहीं हो पाती। हमेशा याद रहे, माता रानी को चुनरी ओढ़ाते समय अवश्य यानी कि विशेष रूप से ध्यान देना चाहिए और ओढ़ाना चाहिए। तुलसी न केवल एक पौधा है बल्कि हमारी माता है। आपको बता दें कि तुलसी को चुनरी ओढ़ा कर रखना बेहद शुभ माना जाता है, लेकिन इस बात का ध्यान और ख़ास यानी बहुत कम लोग रखते हैं ध्यान। कई लोग ये भी गलतियां करते हैं कि तुलसी की चुनरी काफ़ी पुरानी हो जाती है, वह फट जाती है, लेकिन एकादशी या फिर अन्य कोई शुभ दिवस पर तुलसी की चुनरी लोग बदल देते हैं। लेकिन आप न केवल त्योहारों पर चुनरी बदलना चाहिए, बल्कि साफ सुथरी चुनरी माँ तुलसी को हमेशा ओढ़ाना चाहिए। और बगैर चुनरी के माता अच्छी नहीं लगती, माँ तुलसी नाराज़ होती हैं और आपको फलों की प्राप्ति नहीं हो पाती। तुलसी में कई दिव्य शक्तियाँ विराजमान हैं। जो लोग तुलसी विवाह कराते हैं तो उन्हें कभी कष्ट नहीं आते।
स्वर्ग की प्राप्ति होती है और बड़ी प्रसन्नता मिलती है। दोस्तों, अगर आपके पास चुनरी नहीं है तो आप शुक्रवार के दिन तुलसी माता को लाल धागा ही बांध दीजिएगा। जी हाँ, लाल धागा आप उनके पेड़ के नीचे टहनियों में बांध दीजिएगा और एक एक दीपक घी का जरूर जला दीजिएगा। खाली पौधा कभी नहीं रखना चाहिए, इससे तुलसी माता नाराज होती हैं और आपको फलों की प्राप्ति नहीं हो पाती। शुक्रवार के दिन माता लक्ष्मी जी को और तुलसी माता को प्रसन्न करने के लिए आपको एक लाल धागा लेना है और उसमें पांच हल्दी की गांठ बांध के आप तुलसी के नीचे बांध दें अपनी मनोकामना बोलते हुए। संतान की मनोकामना हो, वैवाहिक जीवन की मनोकामना हो, हर प्रकार की मनोकामना आपकी हाथों हाथ पूरी होगी, क्योंकि माता तुलसी और माता लक्ष्मी जी पूर्ण फल देने वाली हैं। दोस्तों, तुलसी के पास आपको शुद्ध एक घी का दीपक जरूर गाय का जलाना है। कड़वे वचन नहीं बोलना चाहिए। इसके आसपास तुलसी के जूते, चप्पल, झाड़ू पोछा भी रखना पाप माना जाता है। तुलसी के आसपास गंदगी कभी नहीं करनी चाहिए। तुलसी के पौधे में शिवलिंग और गणेश जी की प्रतिमा नहीं रखना चाहिए। तुलसी में कोई भी अन्य पौधा लगाना नहीं चाहिए। तुलसी का पौधा जहाँ भी हो वहाँ पर सदैव साफ सफाई होना चाहिए, हरा भरा होना चाहिए। तुलसी के पास कपड़े नहीं सुखाना चाहिए। तुलसी का पत्ता नाखून से भी नहीं तोड़ना चाहिए, माँ क्रोधित होती हैं। तुलसी के पत्ते सूख कर गिर जाएं तो उन्हें कूड़े में नहीं डालना चाहिए, पानी में या फिर मिट्टी में दबा देना चाहिए। तुलसी का पत्ता रविवार को भी नहीं तोड़ना चाहिए और ना ही रविवार को पूजा करनी चाहिए। तुलसी की सुबह शाम पूजा करनी चाहिए और शाम के वक्त एक दीपक जला देना चाहिए। दोस्तों, अगर आप सच्चे दिल से माता तुलसी को अपने घर पर बुलाना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में लिखें जय माता तुलसी और जय माता लक्ष्मी। आप हमारे घर में पधारिए, हम आपका स्वागत करते हैं। दोस्तों, तुलसी माता के लिए और माता लक्ष्मी के लिए एक लाइक तो बनता है। वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। जय माँ तुलसी, जय माँ लक्ष्मी।